हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, ठंड का मौसम बहुत ज़ोरों शोर से है। यहाँ पे लखनऊ में बहुत तेज़ ठंड पड़ रही है। वैसे धूप तो रोज़ निकलती है, लेकिन गलन वाली ठंडक है और हवा जब चलती है तो बहुत ही ठंडी लगती है। तो अभी बच्चे मेरे चाय वगैरह, चाय दूध सब पी के, नाश्ता पानी सब करके धूप निकली थी तो बाहर बैठे हैं और हम ये रजाई और कंबल सब फोल्ड करके अंदर रख देंगे और बिस्तर साफ़ कर लेंगे। तो ये सब करने के बाद मैं बनाऊंगी आज कचालू और आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। आप लोग बताइएगा मेरी कचालू कैसे बनी। तो अभी मेरे हस्बैंड जी को ऑफिस भी जाना है तो मैं जल्दी जल्दी फटाक से सब काम करके सफाई वाला उसके बाद मैं बना लेती हूँ। तो मैंने सब इंतज़ाम कर लिया है। आलू मैंने उबाल लिया है और आलू उबाल के ही कचालू बनती है। मेरे गांव में हम देखते थे आलू उबाल के कचालू सब बनाते थे, तो वही वैसे ही हम भी बनाए हैं आज। तो आप लोग बताइएगा कैसी बनी है। तो अभी मेरा झाड़ पोछ वाला सब काम फिनिश हो जाएगा तो फिर हम चलेंगे किचन में। तो अभी आप लोगों को मैं दिखा दूँ, ये देखिए कितनी अच्छी धूप निकली है। और इधर बच्चे बैठे हैं धूप में, धूप सेक रहे हैं। और ये लॉलीपॉप खा रहे थे तो हमको दिखा रहे थे कि मम्मी मेरा लॉलीपॉप दिखा दो। तो बताइए आप लोग आज की वीडियो कैसी लगी। और ये मेरे पौधे जो हैं, मैंने पानी डाला था और ये पता नहीं कैसे इसमें ठंड की वजह से कि क्या हो रहा है, ये सब ख़राब हो रहे हैं, इसमें डालियाँ ख़राब हो रही हैं और इसमें पता नहीं कीड़े लगे हैं कि क्या हो रहा है। तो फ्रेंड्स, अब भी मैं चल रही हूँ किचन में और बनाऊंगी कचालू। तो ये मैंने आलू उबाल के इसको कट करके रख लिया है और मसाले मैंने पीसा है हरी धनिया, हरा मिर्च, हरा लहसुन, लहसुन की पत्तियाँ थी हरी वाली, और जीरा और थोड़ी सी हल्दी डाल के मैंने इसको पीस लिया है। और मैं इसमें कढ़ाई में मैं छौंक लगाऊंगी। तो कचालू बनाने का असली स्वाद आता है लोहे की ही कढ़ाई में। तो अभी मैं इसमें डालूँगी सरसों का तेल और सरसों के तेल में हम डालेंगे वो मेथी, और मेथी को थोड़ा भूनने के बाद फिर इसमें मैं आलू डाल दूँगी और उसमें मसाले मिला दूँगी। तो आप लोग भी ट्राई करिए, बहुत ही आसान से बन जाता है ये और बहुत ही टेस्टी लगता है। गांव में तो हम लोगों के यहाँ सर्दियों में ये कचालू बनाते हैं, बहुत सारा मतलब बनाते हैं और सुबह चाय के साथ सब लोग कटोरी भर भर के खाते हैं। तो आज मेरा मन कर दिया कचालू खाने का, क्योंकि ये तो ठंडी में ही अच्छा लगता है, फिर गर्मी में नहीं मन करता आलू उतना खाने का।
तो अभी मैं बना लेती हूँ फटाक से और आप लोग भी देखिए कितनी अच्छी और टेस्टी कचालू बनती है। और बच्चे तो मेरे इसको ग्रीन आलू बोलते हैं कि <laughs> हरी हरी ये हो जाती है ग्रीन कलर में। तो कहते हैं, मम्मी ग्रीन आलू बनाई हैं। बिटिया मेरी कहती है, मैं येलो वाली खाऊँगी, ग्रीन नहीं खाऊँगी। तो अभी मैंने नमक डाल के इसको रख दिया है। अब देखते हैं ये पक्की मतलब अच्छे से भुना है कि नहीं। तो ये देखिए, ये पूरा मिक्स हो गया है मसाला आलू में और अच्छे से भुन भी गया है। तो <clears throat> अभी मैं बना लेती हूँ मतलब रोटी बनाऊँगी। कचालू रोटी आज खाने का मन कर रहा था तो कचालू मेरी बन गई है। चलिए मैं बना लेती हूँ रोटी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को फुल वॉच करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। और जो नए लोग हों, देख रहे हों, प्लीज़ उन लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ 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 आप लोग मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि अगली नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। और बताइए मेरा आज का ब्लॉग कैसा लगा आप लोगों को। तो फ्रेंड्स, अभी मैं रोटी बना चुकी हूँ और ये मेरे पूजा के बर्तन हैं, इसको मुझे धुलना है। इसको मैं पहले साफ़ करके रख दूँगी, उसके बाद में सिंक में रखे हैं चाय नाश्ते के बर्तन, उसको भी मैं साफ़ कर लूँगी। और अभी मैं बर्तन साफ़ करके मशीन में लगा दी हैं कपड़ा। तो अभी मैं कपड़े भी धुल लेती हूँ। कपड़े धुलने के बाद मैं छत पे जाऊँगी, इसको फैलाऊँगी। तो बस यही छोटे छोटे काम दिन में लगे रहते हैं। और आप लोग बताइए कैसी लगी मेरी वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज तक बस इतना ही। अगली वीडियो के लिए करिए थोड़ा सा इंतज़ार और मैं जल्दी मिलूँगी एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स आप लोगों को बाय बाय।